तो लग रही है ना वेरी टेस्टी और डिलिशियस पनीर की रेसिपी तो आज मैं बनाने जा रही हूं पनीर स्नेक फ्राइड रेसिपी तो बच्चों के लिए कुछ नया बनाने की सोसे हैं और बच्चे पनीर नहीं खाते हैं तो यहां पर मैं बनाने जा रही हूं पनीर की र जा रही हूं और अदी चमच राइड चिली और इसी के साथ धनिया पाउडर एड करने जा रही हूं और अब मैं आड़ करने जाओंगी नमक और प्रेश की वी अजवेन गरम मसाला एट के यहां पर आधी चमच और काली मिर्स पाउड़ा आधी चमच एड़ की है तो चिली फ्लेक्स थोड़ी एड़ की यहां पर मैंने और जीरा पाउड़ा एड़ के यहां पर चोता ही चमच ग्र और मिलाने के बाद में यहां पर लहसुन की कलिया एड़ करने जाओंगी और घोल बना लिया यहां पर ताकि पनीर को हम डीप कर सके ड़के रखाया 15 मिनिट के लिए करनी पनीर को काट क्यूब के सेप में और इसी के साथ मैंने शिमला में प्याज और टमाटर को भी काट ल करने जा रही हूं मैं पनीर को तो देखे कितने लग रहे हैं डिलीशेस तो इनको एक बर मैं पलट लूँगी अच्छे तरह से तो पलट ने के बाद में देखे कितने क्रीश्पी से लग रहे हैं तो इसको खाली कर लिए मैंने पनीर को यहां पर मैं फ्रैट करने जा रही ह कि आपके बच्चे खाने के लिए कभी बींदी करेंगे तो देखिए में यहां पर सॉटे करने जारिए यहां पर अधीं चमठ और इसी के साथ मैं अड़करने जारियाँ यहां पे क्रीम कि तो आप क्रीम डालते हैं तो जितनी भुए मीच्च मसावनें डालते और यहां पर olmaz जरू एड़ कीए कीजिएगा तो सारी जितनी भी रैड चिली वगर उनका फ्लेवर थोड़ा कम हो जाता है तो देखे लग रहे हैं पिल्कुल डिलीशियस और क्रिस्पी से तो यहां पर मेरी रैसिपी बनकर है तयार सूपर टेस्टी सूपर डिलीशियस पनी स्नेक फ्राइड रैसिपी तो वीडियो अच्छा लगे हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को जरू दबा देना अगर आप अपने बच्चों को इसी त आके दे सकते हैं